उत्तर प्रदेश के नर्बोर्ट की उपाध्यक्षी सोनम चिष्टी ने सरकिट हाउस में पुलिस प्रशासनिक अधिकारियों के साथ बैठकी इसके बाद मीडिया से बातचीत में कहा कि जब देश में IAS वा IPS को पेंशन नहीं दी जा रही है तो सांसद विधायकों को क्यों दी जा रही है मेरी निजीरा ये है कि सांसद वा विधायकी भी पेंशन बंदोनी चाहिए इससे सरकारी राजकोष को लाब होगा सडक वा हॉस्पिटल बनेंगे बच्चों को बहतर सिख्षा मिलेगी उन्होंने कहा कि अब किंदर समाज मुख्यधारा में आ रहा है सभी को कानून मानना होगा काफी समय से बदलाओ भी दिख रहा है उन्होंने कहा कि प्रदेश में किनरों के कल्यान के लिए समाज कल्यान मंत्री की अधिक्ष्टा में 23 अधस्य किनर कल्यान बोट का गठन किया गया है या वैशक्ताओ, समस्याओं वह मुद्दो पर काम करते वे प्रदेश में बहतर सुधारों के लिए सरकार को सुझोप प्रदान करेगा किंदर समाज के सुअभिमान और सम्मान के साथ किसी को भी खिलवार नहीं करने दिया जाएगा केंदर वह प्रदेश सरकार से इस समाज को भी वही अधिकार प्राप्त है जो अनिको है इसलिए किंदर समाज को गंभीरता से लिया जाए सभी किंदरों के पहचान पत्र बनाए जा रहे है जल्दी किंदरों की जनसंखिया वो समस्याओं का विवरन सार्व जनी किया जाएगा सरकार इने मुक्यधारा में लाने के लिए प्रयासरत है सांसदों की विधाइकों की जो पैंसन मिलती हो बंद हो क्यों नहीं जब पुरानी पैंसल बाहर कतम हो गई हमारे देश के आईस आई पीस भी तो नहीं पा रहे हैं न इनको नेता को भी नहीं मिलनी चाहिए मैं पक्ष में हूँ बिल्कुल नहीं मिलनी चाहिए और हमारे योगी आदितनात जी देश के परधान मंतरी बने ये सभी उत्तर परदेश किनर समाज का आशिरवाद है हमारे युवा मुखमंतरी मानी योगी आदितनात जी कलीउ के राम है ऐसा मुखमंत्री जिन्होंने किनर समाज को सम्मान दिये इतने सारे सरकार आए किसी ने किनर समाज की सुद्धने लिये क्योंकि किनर समाज परवु राम जी को आसिरवाद दिये जो किनर राम जी को आसिरवाद दिये तो हमारे मुखमंत्री जी हम लोगों के लिए आसिरवाद लिये और हम लोग को दायत दिये इसलिए हम लोग मुखमंत्री जी को आभार भैक्त करते हैं और मुखमंत्री जी योगी आदितनाज जी को परधान मंत्री के लिए हम लोग संकला पर उनके लिए काम करेंगे मानी योगी जी देश के परधान मंत्री बने ट्रांसजेंडर बूत का फीता काट कर उधगाटन किया ये जीली का पहला ट्रांसजेंडर बूत है उन्होंने कहा कि थानों में ट्रांसजेंडर बूत बनने से किन्नरों को सुरक्षित मौहल मिलेगा